हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे CLASS 5 की मैथ्स का chapter number 2 addition subtraction and their application. और ये मैथ्स की वर्कशीट है, देख सकते हैं आप। तो सबसे पहला है rewrite in columns using place value and add. आपको डायरेक्ट ये जो क्वेश्चन है ये ऐसे दिया जाएगा, 5087 प्लस 26542। आपको इसकी प्लेस वैल्यू भी लिखनी है और उसके बाद इसको ऐसे एडिशन कर लिख कर ऐड करके तब दिखाना है, ठीक है। तो मैंने आपको प्लेस वैल्यू के साथ लिख कर दिया है, इसका सॉल्यूशन आप खुद से लिखिएगा। ये सॉल्यूशन ही है एक तरह से, क्योंकि ये सब भी आपको खुद से ही लिखना है, ठीक है। तो बस इसका आंसर मैंने नहीं लिखा है, अदरवाइज़ मैंने आपको सब कुछ लिख कर दिया है। सेम यही क्वेश्चन है, 65875 75842। नेक्स्ट है 45735 प्लस 69046, 111321 प्लस 56789, 51487 प्लस 456 प्लस 239601, 10816259346 प्लस 189992। और आप ये देखिए, ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, ये हमारी प्लेस वैल्यू होती है। तो बच्चे को, क्योंकि बच्चा फिफ्थ क्लास में आ गया है तो उसको बहुत अच्छे से आनी चाहिए ये। नेक्स्ट है 287635 प्लस 1198, 93485 प्लस 48294। नेक्स्ट है आपका सॉल्व, आपको इसको बच्चे को सॉल्व कराना है। सेम, अ, यही क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर है माइनस में 8766 माइनस 2984। मैंने यहाँ पर भी एक सॉल्यूशन करके दिया है, सिर्फ आंसर नहीं लिखे हैं ताकि आपका बच्चा खुद से लिखे। 93542 माइनस 78645, 938743 माइनस 78243, 50001 माइनस 39846, 21976 माइनस 8756, 30000 माइनस 18603, 439235 माइनस 145987, 81065 माइनस 21952। नेक्स्ट है सॉल्व यूजिंग कंपनसेशन। ये एक मेथड है जिसको हम सीखते हैं यहाँ पर। 28 प्लस 86 है दिया हुआ, आप इसको नॉर्मली ऐड करोगे तो आपका आंसर आएगा 114। और कंपनसेशन कैसे करना है, अगर आप प्लस टू की ऊपर वाले में प्लस टू कर दो और नीचे वाले में माइनस टू कर दो तो हमारा जो आंसर आएगा वो इस तरीके से आएगा। 28 में प्लस टू करोगे तो 30 आ जाएगा, 86 में माइनस टू करोगे तो 84 आएगा। जब हम इसको ऐड करेंगे तो हमारा आंसर वही आएगा जो यहाँ पर इसका ऐड होकर आया है आंसर। अब कंपनसेशन का मतलब क्या होता है ये भी समझ लो। आपको क्या करना है, सेम डिजिट से ऊपर और नीचे क्या करना है, एक बार प्लस में और एक बार माइनस में सेम डिजिट में करना है। अगर ऊपर आप प्लस टू ले रहे हो तो यहाँ पर नीचे माइनस टू आएगा। ऐसा नहीं होगा कि आपने ऊपर प्लस टू ले लिया है और नीचे आप माइनस वन ले लोगे। दूसरी चीज़ आपको दूसरा जो ध्यान रखना है वो इस बात का रखना है कि एक आपका राउंड फिगर में होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पर ट्वेंटी एट था, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर प्लस टू किया, ठीक है, मैं यहाँ पर प्लस थ्री भी ले सकती थी, प्लस फोर भी ले सकती थी, लेकिन क्योंकि मुझे राउंड फिगर चाहिए तो राउंड फिगर के लिए क्या करना है, हमें इसको प्लस टू कर देंगे और क्योंकि हमने प्लस टू लिया है तो हमें यहाँ पे ऑटोमेटिकली माइनस टू में लेना है, ठीक है, तभी हमारा आंसर सेम आएगा। ऐसा नहीं करना है कि ऊपर प्लस टू ले लिया, नीचे माइनस फोर कर लिया या माइनस वन ले लिया, आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। अब आप इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें मुझे राउंड फिगर में करना था तो थर्टी नाइन के बाद क्या आता है, फोर्टी आता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर प्लस वन किया और नीचे माइनस वन, ठीक है। सेम यहाँ पर देखिए सिक्सटी थ्री में आप माइनस थ्री करोगे तो क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। हमें राउंड फिगर में करना है, ये आप देख के चलो ऊपर माइनस लोगे या प्लस लोगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको कौन से फिगर को क्या करना है, राउंड फिगर में करना है। अब मुझे सिक्सटी थ्री को राउंड फिगर में करना था, सिक्सटी में करना था, तो सिक्सटी के लिए उसको माइनस करना पड़ेगा थ्री, तभी तो सिक्सटी होगा, तो मैंने इसलिए ऊपर माइनस थ्री लिया और नीचे प्लस थ्री लिया, ठीक है। यहाँ पर सिक्सटी थ्री में प्लस वन लिया और नीचे माइनस वन लिया, क्योंकि मुझे थर्टी वन को क्या करना है, राउंड फिगर में करना है। नेक्स्ट है एटी फोर प्लस थर्टी नाइन, तो एटी फोर में माइनस वन कर देंगे और थर्टी नाइन में प्लस वन। ऐसे ही फिफ्टी वन में माइनस वन कर देंगे और थर्टी नाइन में प्लस वन, तो दोनों ही हमारे राउंड फिगर में हो जाएंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा नाइन्टी। नेक्स्ट है decide whether there is a profit और लॉस। अब यहाँ पर आपका प्रॉफिट लॉस आ जाता है कि अब आपको बताना है कि यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सेलिंग प्राइस क्या होता है और कॉस्ट प्राइस क्या होता है, ठीक है। प्रॉफिट क्या होता है, लॉस क्या होता है। प्रॉफिट का मतलब होता है आपका फ़ायदा होना, ठीक है, और लॉस का मतलब होता है जब आपका नुकसान हो रहा है। सेलिंग प्राइस होता है जिस चीज़ को आप बेच रहे हो, जिस प्राइस में आप बेच रहे हो। कॉस्ट प्राइस वो होता है जिसमें मैंने ख़रीदा है, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जांपल के साथ समझाती हूँ। जैसे आप ना एक चॉकलेट का बिजनेस कर रहे हो, ठीक है, तो आप ना क्या करते हो, बने बनाई चॉकलेट ख़रीदते हो, ठीक है, मार्केट से। अब वो आपने जो एक चॉकलेट का बॉक्स ख़रीदा, सपोज करके चलो एक आपने चॉकलेट का बॉक्स ख़रीदा, वो हंड्रेड रुपीज़ का ख़रीदा, ठीक है। अब आपने अपनी शॉप पर रख लिया लाकर, लेकिन आप अपना भी तो फ़ायदा देखोगे ना उसमें, मेरा भी तो फ़ायदा होना चाहिए भाई, जब मैंने अपनी शॉप पे रखा है उसको लाके। तो आप उसमें क्या करोगे, उसको फिफ्टी रुपी ऐड करके उसको वन फिफ्टी में बेचोगे। ख़रीदा कितने का आपने, हंड्रेड रुपीज़ का, लेकिन उसको बेचोगे कितने में आप, उसको बेचोगे आप वन फिफ्टी में। तो आपका फ़ायदा कितने का हुआ बताओ ज़रा, फिफ्टी रुपीज़ का फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, ठीक है।
तो ये क्या हुआ, अब देखो आपने जो मार्केट से ख़रीदा था हंड्रेड रुपीज़ का, तो वो थी आपकी कॉस्ट प्राइस, ठीक है, वो थी आपकी सीपी, मतलब आपने कितने में ख़रीदा था वो था आपका कॉस्ट प्राइस, ठीक है। लेकिन आपने उसको वन फिफ्टी में बेचा तो वो आपका है सेलिंग प्राइस, ठीक है। अब आपको फिफ्टी रुपीज़ का फ़ायदा हुआ है ना, तो वो क्या है आपका प्रॉफिट। तो वही सब है यहाँ पर। आप ये देखिए, चन्नापटना टॉयज़ फ्रॉम कर्नाटक, ठीक है, ये टॉयज़ हैं कर्नाटक के जो फेमस टॉयज़ हैं, तो उसके जो सेलिंग प्राइस है वो इतना है और उसकी कॉस्ट प्राइस इतनी है, तो आपको प्रॉफिट बताना है कितना हुआ है, ठीक है। हमेशा याद रखना जब भी सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा तो तभी आपका प्रॉफिट होगा। सेलिंग प्राइस का मतलब होता है जो चॉकलेट आपने वन फिफ्टी में बेची थी, ठीक है, भाई खरीदी तो हंड्रेड में थी तो वो कॉस्ट प्राइस था, बेची आपने कितने में, वन फिफ्टी में, ठीक है, वो सेलिंग प्राइस था। भाई सेलिंग प्राइस ज़्यादा हुआ तभी तो आपको प्रॉफिट हुआ पचास रुपये का। तो जब भी सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा हमेशा प्रॉफिट होगा, ठीक है। Coir mat from Kerala, cost price इसकी टू सेवेंटी फाइव है, सेलिंग प्राइस टू फिफ्टी फाइव है। ये तो सामने से दिख रहा है भाई सेलिंग प्राइस टू फिफ्टी फाइव है तो लॉस हो रहा है उसको यहाँ पर, ठीक है। तो लॉस हो रहा है, कितने का लॉस हो रहा है वो आप यहाँ पे माइनस करके उसको दिखा दोगे, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, माइनस करके दिखाना है कितने का लॉस हो रहा है। फाइव फाइव में से ज़ीरो ट्वेंटी, तो कितने रुपए का लॉस हो रहा है उसको, ट्वेंटी रुपीज़ का लॉस हो रहा है। नाम आप देखो, कोल्हापुरी चप्पल्स फ्रॉम महाराष्ट्र, कोल्हापुरी चप्पल है महाराष्ट्र की, कॉस्ट प्राइस कितनी है फोर हंड्रेड ट्वेंटी एट, लेकिन भाई आपने बेच दिया उसे चार सौ दस में, ख़रीदा तो चार सौ अट्ठाईस में था, भाई अपनी शॉप पे रख रहे हो कुछ तो पैसे निकालो उसके, चार सौ दस में बेच रहे हो, कितने रुपए का नुकसान उठा रहे हो, अट्ठारह रुपये का नुकसान उठा रहे हो, ठीक है। लॉस कर लिया आपने अपना, यहाँ पे भी और यहाँ पर भी। हैंडलूम साड़ी फ्रॉम उड़ीसा, अब उड़ीसा से आपने हैंडलूम साड़ी ली, अब कैसे ली, कॉस्ट प्राइस उसकी है सोलह सौ अस्सी रुपये, सेलिंग प्राइस है तेईस सौ नब्बे। अरे वाह, आपने तो बड़ा वो कर लिया, प्रॉफिट कमा लिया इसमें तो, इसमें तो एक हज़ार से के आसपास का हो गया। देखो कितना हुआ है, मैं सही बोल रही हूँ या गलत बोल रही हूँ। तो उसके लिए क्या करोगे, टू थ्री नाइन ज़ीरो को ऊपर रखोगे, वन सिक्स एट ज़ीरो को नीचे रखोगे और तब इसको माइनस करोगे, तो आपका जो आंसर आएगा वो होगा आपका प्रॉफिट। क्यों होगा प्रॉफिट, क्योंकि जो हमारी सेलिंग प्राइस है वो ज़्यादा है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, फाइंड आउट द प्रॉफिट और loss in each of these. अब आपको क्या करना है, प्रॉफिट और लॉस निकालना है। वो कैसे निकालोगे आप ये देखो, आपको कॉस्ट प्राइस दे रखी है, ठीक है, इसमें जो ब्लू कलर में लिखा हुआ है ना वो सारे आंसर हैं आपके, मैंने आंसर ऑलरेडी गिवन दे रखे हैं, ठीक है। तो ये आंसर है आपके। कॉस्ट प्राइस आपको दे रखी है, सेलिंग प्राइस आपको दे रखी है, आपको ये बताना है प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है और कितने अमाउंट का हो रहा है, जो भी चीज़ हो रही है वो कितने अमाउंट की हो रही है वो आपको बतानी है। कॉस्ट सीपी है आपका टू ज़ीरो नाइन ज़ीरो और एस पी है टू वन ज़ीरो ज़ीरो। मैंने आपको पहले ही बताया है, आंस-, क्वेश्चन देखते ही आपको आंसर मिल जाएगा। ये देखो क्या चीज़ ज़्यादा है, सेलिंग प्राइस ज़्यादा है या कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है। सेलिंग प्राइस ज़्यादा है तो आपको पता चल जाएगा प्रॉफिट हो रहा है हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। सेलिंग प्राइस आप निकाल लो आराम से, इक्कीस सौ में से दो हज़ार नब्बे माइनस करोगे, रुपीज़ टेन का आपको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। सेम केस, ये सारे सेम है, ठीक है। इनमें प्रॉफिट और लॉस आपको पता चलेगा किस तरीके से प्रॉफिट हो रहा है और किस तरीके से लॉस हो रहा है। इसको देख लेना, मैंने अच्छे से समझा दिया, ऐसे ही करना है। नेक्स्ट है, first find the final cost of each item, then calculate profit और लॉस। अब देखो ये थोड़ा सा डिफरेंट है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को ऐड किया है इसमें। अब देखो आपको कॉस्ट प्राइस दे रखी है, कॉस्ट प्राइस है सिक्स फोर्टी फाइव। अब ये ओवरहेड्स क्या होता है, ओवरहेड्स भी तो दे रखे हैं इसमें रुपीज़ एट्टी। ओवरहेड का मतलब होता है, चलो मैंने कोई चीज़ ना सिक्स फोर्टी फाइव की ख़रीदी, अब मैं मान के चलती हूँ मैंने मैंने एक चादर ख़रीदी, मैंने एक बेडशीट ख़रीदी और वो थी सिक्स फोर्टी फाइव की, ठीक है। अब मेरे अस्सी रुपये कहाँ लगे, मैंने उसके पचास रुपये डिलीवरी चार्ज दिए, मैंने क्योंकि ऑनलाइन ख़रीदी थी, पचास रुपये मैंने उसके डिलीवरी चार्जेस दिए। उसके बाद थर्टी रुपीज़ उसमें मैंने दिए कि उसकी जो चारों तरफ पाइपिंग थी वो लगनी थी, तो उसके मैंने चार्जेस दिए थर्टी रुपीज़। तो टोटल जो थे मैंने एट्टी रुपये उस पर स्पेंड किए। तो ये क्या हो गए, मेरे ओवरहेड्स हो गए। ओवरहेड्स का मतलब होता है फालतू खर्चे जिसको हम खर्च कर रहे हैं अपने सामान के ऊपर। हमने कोई चीज़ ख़रीदी है, जैसा आप देखते हो बहुत सारी ऐसी शॉप होती है जो पुराना सामान ख़रीदती हैं, पुराना फर्नीचर ख़रीदती हैं। तो पुराना फर्नीचर ख़रीद के वो क्या करती है, पुराना ऐसे का ऐसे ही बेच देती है? नहीं, उसको पॉलिशिंग करती हैं, उसको ऊपर पेंट करती है बहुत अच्छे से, ठीक है, उसको बिल्कुल वेल फर्निश्ड करके तब उसको बेचते हैं, ठीक है। तो वो जो वेल फर्निश कर रहे हैं उसमें जितना खर्चा आ रहा है वो सारा क्या है, सारा आपका ओवरहेड है, ठीक है। अब ओवरहेड का मतलब समझ गए। तो अब क्या करना है, हमारी जो फाइनल कॉस्ट होगी, फाइनल सीपी होगी, मतलब आपको सीपी में ऐड करना है इसको, ओवरहेड को, ये हमारी कॉस्ट प्राइस होगी। सी सीपी में जब ओवरहेड को प्लस करोगे तब हमारी जो टोटल कॉस्ट प्राइस होगी वो ये होगी, ठीक है। तो अब एसपी कैसे निकालोगे, 800 में से इस वाली सीपी को माइनस करना है, इसको मत मत कर देना। जब तक ओवरहेड आपका ऐड नहीं होगा तब तक वो पूरी सीपी नहीं कहलाई जाएगी, पूरी कॉस्ट प्राइस नहीं कहलाई जाएगी, ठीक है। तो आप माइनस करके आंसर निकाल सकते हो, आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ का। ऐसे ही आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइन ज़ीरो नाइन आपकी सीपी दे रखी है, वन सिक्सटी टू आपका ओवरहेड दिया हुआ है। फाइनल कॉस्ट कैसे निकालोगे, प्लस करके। फिर एसपी आपको ट्वेल्व थर्टी फाइव दे रखा है, तो अमाउंट आप बता सकते हो, और प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ वो मैंने बता दिया तरीका, उस तरीके से आप क्या करोगे, निकाल लोगे। तो इस तरीके से पूरी एक्सरसाइज करनी है। नेक्स्ट है आपके word problem. A collector buys a painting for rupees thirty five hundred but sells it for rupees two thousand seven hundred and fifty. Find the gain और लॉस। अब एक कलेक्टर था, उसने एक पेंटिंग खरीदी जो कि पैंतीस सौ रुपये की थी, उसने बेच दी कितने में, सत्ताईस सौ पचास में। भाई ख़रीद रहा है तो ये सीपी है, ठीक है, थर्टी फाइव हंड्रेड सीपी हो गया। जो चीज़ हमें मिल रही है ना उसको पहले लिखते रहो, फिर उसके बाद बेच दिया, सेल्स कर दिया, तो सेलिंग प्राइस मिल गया हमारे 2750। तो हमें ये बताना है गेन हुआ है या लॉस हुआ है। आप खुद देखो, हमने ख़रीदा कितने में, 3500 में, और बेचा कितने में, 2750 में। जब हमारा सीपी बड़ा हो जाएगा तो हमें पता है कि हमारा लॉस होना है 101%, और कितने का लॉस हुआ हमारा, 750 का। नेक्स्ट देखो, a second hand furniture dealer buys a used table for 3250। एक उसने सेकंड हैंड फर्नीचर ख़रीदा ती-, 3250 का और उसको पॉलिशिंग में उसने कितने रुपए लगाए, 500 रुपये लगाए, लेकिन उसे बेच दिया उसने 400 रुपये में। अब बताओ कितने का फ़ायदा हुआ, ठीक है। ओवरहेड कितना है, 500 रुपये। तो हमने टोटल सीपी कैसे निकाल ली, 3250 को 500 के साथ ऐड कर दिया तो हमारा आंसर जो है 3750 आया। ये, ये जो है 3750 क्या है, ये हमारी सीपी है और एसपी हमें दे रखी है 4000। तो हम प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, 4000 में से 3750 माइनस करके, ठीक है। तो हमारा जो प्रॉफिट हुआ वो 350 का हुआ। नेक्स्ट है कंप्लीट द टेबल, सॉरी एक, अ, पेज बीच में से निकल गया। A used dining set is sold for rupees, uh, 9390. It had been bought for rupees 11,500. What is the loss that is incurred? एक डाइनिंग टेबल सेट था जो कि बेचा गया कितने में, 9390 में बेचा गया, मतलब सेलिंग प्राइस, और फिर ख़रीदा गया कितने में, 11,500 में। तो आपको क्या बताना है, what is the loss that is incurred. अब आपको लॉस बताना है कितना हुआ है, क्योंकि हमारी सीपी ज़्यादा है तो लॉस होगा ही होगा। तो हमारे लॉस कितना का हुआ, 1710 का। A furniture mart buys an old sofa set for rupees 5380। उन्होंने कितने खर्च किए, 1840 खर्च किए उनके कवर चेंज करने में, और 8000 में उसको बेच दिया। कितना प्रॉफिट हुआ उनका, उनका प्रॉफिट हुआ 2720। ओवरहेड्स फिर से सीपी में ऐड करने हैं और आपको आंसर मिल जाएगा। A calculator that cost rupees 517 is sold at 575. अब इसका प्रॉफिट कितना बनता है, सीपी 517 है, सेलिंग प्राइस 575 है, तो प्रॉफिट कितना हुआ 58 का। फाइंड द सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस। सेलिंग प्राइस या कॉस्ट प्राइस निकालनी है, वो कैसे निकालते हैं, terracotta pot from West Bengal, cost price दे रखी है, लॉस दे रखा है। सेलिंग प्राइस कैसे निकालते हैं, कॉस्ट प्राइस में से लॉस को माइनस कर दो, आपको सेलिंग प्राइस मिल जाएगा, ठीक है। मैंने माइनस करके नहीं दिखाया, लेकिन पूरा प्रोसेस समझा दिया, माइनस अपने आप कर लेना। Shawl from Bengal, selling price दे रखी है, लॉस दे रखा है, कॉस्ट प्राइस निकालनी है, कैसे निकालोगे, सेलिंग प्राइस में से लॉस को माइनस कर दो, आपको कॉस्ट प्राइस मिल जाएगा। Stool from Punjab, selling price दे रखी है 690, लॉस दे रखा है 57, कॉस्ट प्राइस निकाल लो आराम से, माइनस करके निकल जाएगा। Kanjeevaram sari from Tamil Nadu, cost price आपको 7880 दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है 1090 का। अब सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे, जब प्रॉफिट दिया है तो हम यहाँ पे माइनस नहीं करेंगे, प्रॉफिट में हमेशा याद रखना प्लस करेंगे, तो प्लस करके आंसर आएगा, लॉस में हमेशा माइनस करके आंसर आएगा। Complete the table.
एसपी दे रखी है, प्रॉफिट दे रखा है, कुछ में प्रॉफिट दे रखा है, कुछ में लॉस दे रखा है, सीपी निकालनी है। मैंने एक फंडा समझा दिया है आपको, प्रॉफिट होगा तो प्लस होगा, लॉस होगा तो माइनस होगा, सिंपल है। कंप्लीट द टेबल, सेम ऐसे ही है। यहाँ पर आपको कॉस्ट प्राइस निकालनी थी, यहाँ पर आपको सेलिंग प्राइस निकालनी है। प्रोसेस सेम रहेगा, लॉस होगा तो माइनस होगा, प्रॉफिट होगा तो प्लस होगा। Rashid incurred a loss of rupees five ninety on a chair, he sold at rupees one two eight zero. Rashid को एक लॉस हुआ एक चेयर पर, जो कि उसने लॉस हुआ कितने रुपीज़ का, फाइव नाइन्टी का। उसकी सेलिंग प्राइस कितनी हुई, बारह सौ अस्सी। तो सीपी कितना होगा, मतलब उसने ख़रीदी कितने में होगी जो उसे बेचने पे उसे लॉस हुआ, छः सौ नब्बे का लॉस हुआ उसको, ठीक है। उसने उसे जो लॉस हुआ वो सिक्स नाइन्टी का हुआ। A dozen books are sold at rupees one six four eight at a profit of इतने, what is the cost price. अब हमें कॉस्ट प्राइस निकालनी है, एस पी दे रखी है, प्रॉफिट दे रखा है, कॉस्ट प्राइस निकालनी है। सिंपल है, S P plus P equals to C P. Profit जब भी होगा हमेशा प्लस आएगा, याद रखना, तो हमारा प्लस करके आंसर आ जाएगा। अब ये वाले जो हैं ये आप एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, SUBTRACTION सब इसमें आ जाते हैं इन क्वेश्चंस में। The Sunshine Club newspaper printed इतने copies in a year of these, इतने copies were distributed, how many were not distributed. जो कितने प्रिंट हुए थे, इतने हुए थे, कितने डिस्ट्रीब्यूट हो गए थे, इतने हो गए थे, और कितने नहीं हुए थे डिस्ट्रीब्यूट वो माइनस करके निकाल लेना। Shri Ram won 75 tournaments, the prize money totaled up to rupees two lakh twenty five thousand. If he received the same amount for every tournament, how much had he earned per tournament? Shri Ram ने 75 टूर्नामेंट खरीदे थे, सॉरी खरीदे थे कह रही हूँ, टूर्नामेंट जीते थे, और उसने हर एक टूर, एक टूर्नामेंट से उसको इतना अमाउंट मिलता था। तो अब बताओ 75 से कितना मिलेगा? सिंपल है, इतने को आप 75 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। इस चैप्टर के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और थोड़ा कमेंट भी कर दिया करो, मुझे थोड़ा सा मिलता है प्रोत्साहन और मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आती हूँ फिर। That's all, thank you.